हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर अंजलि। आज मैं आप लोगों को बताऊंगी Posex Forte Capsule के बारे में। Posex Forte Capsule है वो क्या काम आता है, कैसे हम इसको काम में लेते हैं। साथ ही साथ में जैसे Posex Forte Capsule की बात करते हैं तो जितने भी हमारे bleeding डिसऑर्डर्स है, जैसे नाक से खून आना या फिर उल्टी के साथ में खून आना या फिर जैसे पाइल्स या fissure में bleeding होती है या खून आता है, इन सब के अंदर हम Posex capsule देते हैं। Posex Forte Capsule है वो डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के बाद ही हमें लेना चाहिए। इसमें हम कंटेंट्स की बात करते हैं तो Posex capsule है, इसके अंदर जो कंटेंट्स है खदीर है, लज्जालू है, लोद्र है, आमलकी, वाशा, यष्टि मधु, मुक्ता सुक्ति और स्वर्ण माक्षिक भस्म और लोहा भस्म, ये सारे कंटेंट्स मिलकर के Posex Forte Capsule को बनाते हैं। अगर हम यूजेज की बात करते हैं कि क्या काम आता है, तो जो Posex Forte Capsule है मेनली काम आता है जैसे कि हमारी नाक से आ, खून आना या फिर जैसे कि आ, जो कफ निकलता है उस कफ के साथ में bleeding का आना, या फिर यूरिन है हमारा पेशाब के साथ में ब्लड आना, या फिर जैसे कि हीमेटामेसिस। हीमेटामेसिस का मतलब होता है कि जो हमारे स्टोमक के जो कंटेंट्स है उसके साथ में वॉमिटिंग के थ्रू ब्लड आना, या फिर जिनको पाइल्स की प्रॉब्लम रहती है जिसे हम नॉर्मल भाषा में मस्सा बोलते हैं, इनके अंदर हमारे क्या होते हैं कि जो हिमोरेडल वैन होती है उसमें उनका जो प्लक्सेस होता है उसका डायलेशन हो जाता है। साथ में जैसे कि हमारे जो मेनोरेजिया की या मेट्रोरेजिया की जो कंडीशंस होती है जिसमें बहुत ज़्यादा हैवी bleeding देखने को मिलती है, तो इसके अंदर भी हम Posex capsule को काम में लेते हैं। साथ में जैसे management of postpartum haemorrhage, postpartum जो bleeding होती है इसके अंदर क्या होता है कि जो हमारी यूट्रस की मसल्स है वो लूज हो जाती है या bleeding डिसऑर्डर्स होने के कारण हम इसमें Posex capsule देते हैं। या फिर जो हम इंट्रायूटेराइन जो कॉन्ट्रासेप्टिव डिवाइस यूज करते हैं या एमटीपी जो पिल्स है वो देते हैं, तो इसके बाद में भी क्या होता है लंबे समय तक जो हमारी महिलाएं होती है उनके अंदर bleeding देखने को मिलती है, तो उन bleeding को रोकने के लिए भी हम Posex capsule काम में लेते हैं। साथ ही साथ में जैसे यूटेराइन फंक्शंस जो हमारे जो डिसफंक्शंस यूटेराइन bleeding है या फिर हमारे जो मेनोपोज की कंडीशन होती है, नॉर्मल जो हमारा मेनोपोजल है वो होता है 45 के बाद में, लेकिन उससे पहले हमें जैसे हल्की सी bleeding होना, कभी कम कभी ज़्यादा होना, तो उस कंडीशन के अंदर भी हमें Posex capsule को काम में लेते हैं।
या जैसे कि हमारे जैसे पाइल्स की प्रॉब्लम है या fissure है, तो fissure का जो मेन कोज होता है वो कॉन्स्टिपेशन होता है। कॉन्स्टिपेशन होने के कारण हमें जैसे हार्ड स्टूल आता है तो उसकी वजह से भी bleeding हो सकती है। और मेनली जो महिलाएं होती हैं उनमें प्रेगनेंसी के टाइम पे fissure की कंडीशन देखने को मिलती है, क्योंकि हमारा जो एब्डोमन है उसका जब नीचे लोअर एब्डोमन पे प्रेशर पड़ता है तो हमारे जैसे हिमोरेडल वेन है तो उनमें मेनली हमारी वेन का डायलेशन हो जाता है, साथ ही साथ में कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम रहती है। इस वजह से प्रेगनेंसी के टाइम पे fissure piles की प्रॉब्लम एक कॉमन प्रॉब्लम्स होती है। साथ में जैसे कि हमारी जो ब्लड वेसल्स होती है वो क्या होती हैं, Posex capsule के जो कंटेंट्स है उसके अकॉर्डिंग श्रिंक हो जाती है, उससे bleeding रुक जाती है। अब Posex capsule है हम उसको कैसे काम में लें, तो मेनली Posex capsule है वो हमें खाना खाने के बाद में दो दो सुबह शाम लेनी चाहिए। साथ में हम इसे नॉर्मल गर्म पानी से भी ले सकते हैं। और अगर हम इसमें क्या करते हैं कि जो नॉर्मल हार्ट के पेशेंट्स है जिनको खून पतला होने की दवाइयाँ चलती है उनको ये मेडिसिन अवॉइड करनी चाहिए, या जिनका बीपी बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ रहता है उस कंडीशन में भी ये पेशेंट्स को अवॉइड करना चाहिए। अगर हम एडवर्स इफेक्ट की बात करते हैं तो जिनको एलर्जी रिएक्शन हो या फिर जैसे नोजिया की कंडीशन हो जाती है इससे, या स्किन रैशेज हो सकते हैं, वॉमिटिंग जैसा हो सकता है, बुखार आ सकता है, डायरिया होता है, कुछ माइल्ड सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। सीवियर कंडीशंस डेवलप नहीं होती है, लेकिन फिर भी जो हार्ट के पेशेंट होते हैं या किडनी के जो क्रॉनिक किडनी के पेशेंट है या किडनी ट्रांसप्लांटेशन है उन पेशेंट्स को, या फिर जिनको बीपी जिनका हाई ब्लड प्रेशर रहता है उन पेशेंट्स को जो Posex capsule है वो अवॉइड करना चाहिए। I hope आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इससे रिलेटेड आपको कोई भी क्वेरी है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you.